अगर आप मेरा Glenmark का वीकली ट्वाइस और वीकली वंस जो मैं वीडियो अपलोड करता हूं Glenmark के ऊपर, अगर वो वीडियो फॉलो करे होंगे तो आज के लाइव मार्केट में भी आप अच्छे खासे डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट करे होंगे दोस्तों, क्योंकि मैं वीडियोस में समझाते हुए आ रहा था दोस्तों। Glenmark रिवर्सल जाता हुआ कांस्टेंट कांस्टेंट लेवल पे सस्टेन करता हुआ आरएसआई मैक्ड और कैंडल भी कंसोलिडेट कर रहे हैं। मूवमेंट ज़्यादा है पर कंसोलिडेशन लेवल कंटिन्यू चल रहा है। सभी को ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग Glenmark के अंदर देखने को मिलेगा। 470 के बाद 490, 490 के बाद 510, 590 के बाद डायरेक्ट आपको 540 देखने को डिटेल ही बता दिया था। वीडियो भी देखिए, प्रूफ देने के लिए भी रेडी हूं दोस्तों। अगर आप चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पे जाइए, पिछले हफ्ते ही मैंने Glenmark के ऊपर वीडियो अपलोड कर दिया, देख भी लीजिए जब स्टॉक सस्टेन कर रहा था 475, 480 लेवल के पास। और मैंने telegram channel में भी अपडेट कर दिया है कि टारगेट्स अचीव हो गए हैं, एग्जिट हो जाइए। अब Glenmark के अंदर नेक्स्ट टारगेट्स क्या होने वाले हैं, इसके अंदर नेक्स्ट मूवमेंट क्या होने वाला है, आगे चल के वीडियो में कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए डिटेल ही बता दूंगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Glenmark फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के ऊपर। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। अब ज़्यादातर सोच रहे हैं कि Glenmark के अंदर रुके या एग्जिट करे, होल्ड करे, एग्जिट करे, होल्ड करे, एग्जिट करे, बस दिमाग में यही चल रहा है, कंफ्यूजन कंफ्यूजन के हिसाब से मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं। दोस्तों मैं अभी भी बोलता हूं Glenmark के अंदर एग्जिट करके चलिए, क्योंकि 540 लेवल मैंने फाइनल बताए थे Glenmark के अंदर एग्जिट करके चलने के लिए आपको 540 लेवल आज के लाइव मार्केट में भी देखने को मिले। क्योंकि दोस्तों, क्योंकि स्टॉक के अंदर हर शॉर्ट टर्म टारगेट्स के अंदर नए हाइज बनाना होता है, यानी न्यू हाइज बनाना होता है मार्केट में। स्टॉक ने पिछली बार एक हाई बना दिया था, उसके बाद उसके सस्टेन लेवल पे ट्रेड करा। अब ये लाइन को देखिए, उसके बाद स्टॉक के अंदर न्यू हाइज देखने को मिली जो हमारे 540 लेवल थे। क्यों मैंने 540 लेवल बताया? क्योंकि जब पिछली बार मार्केट में स्टॉक ट्रेड कर रहा था, ये बार भी 60 आरएसआई लेके चल रहा था इसके हिसाब से, और इसके हिसाब से भी देखिए 60 आरएसआई लेके चल रहा था। इस बार भी स्टॉक आगे बढ़ने लगा, ऊपर ट्रेंड लाइन भी टच करने लगा, अपर ट्रेंड लाइन जो 70 से 72 के मिड रेंज में आज के दिन टच करा है। मैं तो 70 का ही लेके चल रहा था, ये लेवल पे ही बता दिया था 540 फाइनल लेवल देखने को मिलेंगी। और एक बात स्टॉक में क्या हो रही है दोस्तों, मैक्ड क्या इंडिकेट कर रहा है? मैक्ड ये इंडिकेट कर रहा है कि स्टॉक के अंदर लगातार अभी अप ट्रेंड रैली आने वाली है, क्योंकि इसके अंदर स्ट्रॉन्ग कैंडल बनने के बाद अगर इसमें स्ट्रॉन्ग कैंडल धीरे धीरे ये वाले पोजीशन के ये वाले बनने लगे ऐसा ये लेवल पे, तो स्टॉक के अंदर 100% से 200% दोस्तों रिवर्सल रिकवरी देखने को मिलेगी। पर इसे कैसे पहचाने?
ये बड़ी बात है। इसे कैसे पहचाने? पहचानना आपको ऐसे है, इसके अंदर ऑलरेडी क्लबिंग के बाद अप ट्रेंड लाइन जो देखने को मिली, अगर कैंडल वीक बनते हुए, ऐसे ऐसे कैंडल बनते हुए, ऐसे वाले भी कैंडल बनते हुए, क्लबिंग तो हो चुका, ये अप ट्रेंड का क्लबिंग है, ऊपर जाते हुए रिवर्सल रैली में जो लकीरें दिख रही है, ये वाले क्लब हो चुके ऐसे, तो समझ जाइए इसके अंदर रिवर्सल रैली भी आते हुए देखने को मिलेगी। तो ये रिवर्सल रैली में आपको बाई कहाँ करना है, यह मैं खुद वीडियो अपलोड करके इसके अंदर लेवल्स बता दूंगा। जो आप थंबनेल पे देख रहे हैं नेक्स्ट टारगेट्स क्या होने वाली है दोस्तों, अभी के लिए नेक्स्ट टारगेट्स इसके अंदर कुछ भी लेके मत चलिए, क्योंकि आगे बढ़ता हुआ 80 आरएसआई लाइन पकड़ा तो आपको स्टॉक 570 फाइनल लेवल पे देखने को मिलेगा। ये मैं आज बोल रहा हूँ दोस्तों, 570 फाइनल देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा तो 610 देखने को मिलेगा, जो हम लोग लॉन्ग टर्म टारगेट पहले से लगा के चल रहे हैं। और अब लॉन्ग टर्म के लिए चल रहे हैं तो दोस्तों एग्जिट मत करिए, आप होल्ड करके चल सकते हैं। और एक बात देखिए, आरएसआई के अंदर भी थोड़ा बहुत रिवर्सल में भी रिकवरी देखने को मिली दोस्तों। कैसे? अब इसके अंदर अप ट्रेंड लाइन जाता हुआ ये वाला लेवल और रिवर्सल जाता हुआ ये वाला लेवल भी देख लीजिए। आरएसआई में भी डायरेक्ट स्लो डाउन है, नीचे लेवल पे आरएसआई फ्लो कर रहा है, यानी ये स्टॉक आगे बढ़ता हुआ ऊपर कितना भी लेवल पड़े रिवर्सल आता हुआ फिर से सपोर्ट लेगा तो स्टॉक वही 470 का ही सपोर्ट लेगा, क्योंकि हर बार इधर वही 470 का सपोर्ट लेके स्टॉक आगे बढ़ता हुआ दिखा, हर बार देख सकते हैं, हर बार। तो इस बार भी यही सपोर्ट लेवल पकड़ेगा। रिवर्सल देखने को मिला तो मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक 510 लेवल तक रिवर्सल लेगा। अगर ऊपर जाता हुआ अपर ट्रेंड लाइन में ही कंसोलिडेट करने लगा तो स्टॉक के अंदर 590 570 भी देखने को मिलेगा दोस्तों। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। सेवेंथ दिसंबर 2020 मंडे Glenmark का क्लोजिंग है 532.10 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ एट्थ दिसंबर 2020 ट्यूसडे के लिए। ट्यूसडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे टारगेट्स एंड स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। After entry targets and stop loss लगा लीजिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा।